प्रोट यू बाई इंडिपेंडेंडेंस असी महिलाओं को जन्शुराज के प्लेटफॉर्म से प्रसिक्षित करके उनके पीछे अपनी ताकत, बुद्धी, सक्ती, बिवस्ता लगाकर उनको नेत्री बनाने का जो अभियान है वो शुरूप किया है ये कोई महिला प्रकोष्ट की बैठक नहीं है ये महिलाओं को सही मायनों में नेत्री बनाने का प्रयास है जो मैंने और चार बाते कहीं वो भी आपने सुनी कि जब तक महिलाओं को आर्थिक अजादी नहीं मिलेगी तब तक उनकी भागिदारी समाज में समानता के अधार पर नहीं हो सकती है इसलिए जन्सुराज का जो पूरा अवियान है कि सबसे पहले 40 महिलाओं को मिलान सवा में जिता कर पहुँचाया जाए दूसरी जो बात कही गई है कि जो महिला यहाँ पर रोजी-रोजगार वेवसाय करना चाहती है आज जो प्रस्ताव पारित हुआ कि उसको 4% के ब्याज पर सरकारी गारेंटी पर महिलाओं को रोजी-रोजगार करने के लिए पैसा मिले क्योंकि अभी जो यहाँ पर जीविका चल रहा है उसमें महिलाओं को 2% सवा 2% प्रती माह ब्याज लग रहा है जबकि यहाँ पर जो माली हालत है महिलाओं की इतनी स्थिती खराब है उनके पास गिर्वी रखने के लिए कुछ नहीं है तो सरकारी गारेंटी पर महिलाओं को पैसा मिले ताकि वो अपने घर-घर रोजी-रोजगार कर सके यह दूसरी गोसना की है तीसरी गोसना जो सबसे महत्कून है जो गाउं-गाउं से करते आये हैं कि दो हजार पचीस में जब जनता की सरकार बनेगी जनसुराज की सरकार बनेगी तो साल भर के अंदर बिहार से किसी भी बच्चे को, किसी के बेटे, किसी के पती किसी के बाबुजी, भाई बतीजा को मजबूरी में 10-12,000 रुपया के रोजी रोजगार के लिए बिहार छोड़ कर जाना नहीं पड़ेगा, इसका पूरा ब्लूप्रिंट हमने जारी किया है, उस पर भी आज मैंने महिलाओं की समती ली आपने खुद देखा होगा, महिलाओं ने हाथ उठा होकर उसका समर्थन किया। जिन नेताओं ने आपको और आपके बच्चों को ठगा है, आपके पेट पर लात मारा है, उन नेताओं को चाहे वापके जाती का है, आपके धरम का है, उसको भोट नहीं देना है, भोट किसको देना है, मैंने ये नहीं कहा है, कि भोट परसांद किसोर को देना है, कि जन यूनिफाइड योजना कल केंदर सरकार ने जारी करी है उसको उसका डिटेल आने दीजिए वह NPS और OPS के बीच का कुछ रास्ता निकालने का सरकार ने प्रयास किया है मुझे नहीं लगता है कि जो लोग ओल्ड पेंशन स्कीम के लिए संगरत संद्द्ध हैं जो अंदोलन कर रहते उनकोये स्विकारिं होगा लेकिन सरकार ने कल जारी किया और यह जोड़ि味 सरकार के करमचारियों के लिएक icon सरकार के अंतरगत काम करने वाले तेइस लाग करमचारियों को यह उसर दिया गया है राज्यों को इस पर अभी निने लेना है तो राज्यों के पास यह स्वतंतरता है कि वह OPS भी रख सकते हैं सकते हैं उसको भी लitना है उसको भी उसको भी अपना सकते हैं तो बिहार सरकार को यह बताना चाहिए क्योंकि यह लोग तो इनप्स में आ गया है जासकारियों करए पुरा हक मार दिया किसको इसने क्या कहा अब भाई ऐसा है कि जिसने बक्तब दिया है वह भी हमसे बहुत बड़े नेता है जिन पर बक्तब दिया है वह भी हमसे बहुत बड़े नेता है हम अपनी बात कह सकते हैं बिहार की बात कह सकते हैं बिहार में के समाज बिहार के बच्छों की बात कर रहे ह मतलव मैरे बाई 40 महिलाओं को मिले पिर उसमें आप जबरजस्ती मत घुस्रीना लगा महिलाने दीजा हम को माता भीन और नहीं कुछ जातिगत जनगन्ना हो जाने से सब की गरीबी दूर हो जाएगी परिसानी दूर हो जाएगी यह जो राहूल समाज के लोग सबसे गरीब पिछड़े सेक्षणिक आर्थिक समाजिक तौर पर सबसे पिछड़े हैं तो राहूल गांदी को यह बताना चाहिए यह जो भी यह बता रहा है कि जातिकत जनगन्ना से सब सुधर जाएगा तो उसको बताना चाहिए कि समाज के लोग दसा क्यों सब्सक्राइब करना शुक्राइब तो यहां लाइसे लोगों की सरकार थी ऑप जनकना करके पूरे अब देश का भला कर देते चलिए माल लिजे अब उनको अकल आया है अब उनको समझ में आई यह बात तो जनगन्ना जिन राज्यों में कॉंग्रेश की सरकार है तिलंगाना में है करनाटक में है हिमाचल में है वहाँ पर करके गरीबी दूर कर लें हम लोग सब लोग उनके पीछे उसी मौडल को माल लेंगे अगर जातिगत जनगन्ना से गरीबी दूर होती तो बिहार में तो जनगन्ना हो गया तो यहां गरीबी किसका दूर हो गया राह लेकिन वह पता चल रहा है उसका कोई रास्ता नहीं का लिए है यह तो पता है लेकिन गरीबी से निकलेंगे कैसे इसका रास्ता बताना पड़ेगा बिहार जैस में और पिछड़ा राजिये इसके लिए जंगन्ना की ज़ुरुत है इसको सुदारने का रहुन गांदी क्या मंत्र दे रहें वह न बता हैं आइसाया मेरे बाब के टिकाश के मामले में दो AGAड के मामले में पर चिकाश पर कर सकती है रंगारी बालू सराव माफिया पर बोले तो उसका टिकाटीपणी हो सकती है ये लोग ये लोग राइम पर बोले उसका जवाब देंगे तेजस्वी यादव विकास के मौडल की चर्चा करें ये हस्यास्पत लगता है इनके लोग 15 साल यहां शासन में रहे हैं जिसको अपना नहीं पता है कि जीडीपी क्या है और जीडीपी ग्रोथ क्या है वह बिहार के विकास की कहानी समझा रहा है उस पर क्या टिकाटीपणी करनी है